नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सबका इंडियन स्पिरिचुअल में। दोस्तों आज हम आपको दर्शन कराने वाले हैं बरसाने की राधा रानी जी के। तो चलिए शुरू करते हैं। Mathura के बरसाने में राधा रानी मंदिर प्रसिद्ध धार्मिक स्थलों में से एक है। बरसाने के बीचों बीच एक पहाड़ी है जिस पर ये खूबसूरत मंदिर स्थित है। इस मंदिर को बरसाने की लाडली जी का मंदिर और राधा रानी महल भी कहा जाता है। आपको बता दें कि भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को यहाँ राधा रानी की विशेष पूजा होती है, क्योंकि इस दिन को राधा अष्टमी के रूप में मनाया जाता है। स्कंद पुराण और गर्ग संहिता के अनुसार इस दिन बरसाने की लाडली श्री राधा रानी जी का जन्म हुआ था। राधा रानी जी का ये प्राचीन मंदिर मध्यकालीन है, जो लाल और पीले पत्थर से बना है। राधा कृष्ण को समर्पित इस भव्य और सुंदर मंदिर का निर्माण राजा वीर सिंह ने 1675 ईस्वी में कराया था। बाद में स्थानीय लोगों द्वारा पत्थरों को इस मंदिर में लगवाया गया। राधा रानी का ये सुंदर और मनमोहक मंदिर करीब 250 मीटर ऊंची पहाड़ी पर बना है और इस मंदिर में जाने के लिए सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। राधा कृष्ण के अर्धांगिनी शक्ति एवं निकुंजेश्वरी मानी जाती है, इसीलिए राधा किशोरी के उपासकों का ये अति प्रिय तीर्थ है। बरसाने की पुण्यस्थली बड़ी हरी भरी तथा रमणीक है। इस पहाड़ी के पत्थर श्याम तथा गौवर्ण के हैं, जिन्हें यहाँ के निवासी कृष्ण तथा राधा के अमर प्रेम का प्रतीक मानते हैं। बरसाने से 4 मील पर नंदगांव है, जहां श्री कृष्ण के पिता नंद जी का घर था। बरसाना नंदगांव मार्ग पर संकेत नाम का स्थान है। एक किंवदंती ये है कि कृष्ण और राधा का प्रथम मिलन यहीं हुआ था। दोस्तों आपको बता दें कि बरसाना नाम क्यों पड़ा। श्री वृषभानु महाराज जी श्री नंद महाराज जी अत्यंत स्नेह करते थे। श्री नंद महाराज जब गोकुल में निवास कर रहे थे, तब वृषभानु महाराज गोकुल के निकट रावल गांव में निवास कर रहे थे। श्री नंद महाराज जब श्री कृष्ण की सुरक्षा के लिए गोकुल से यमुना नदी पार कर नंदगांव में आकर निवास करने लगे थे, ये सुनकर वृषभानु महाराज भी रावल गांव से आकर नंदगांव निवास करने लगे थे।
श्री वृषभानु महाराज जिस पर्वत पर निवास किया था, आज उस पर्वत का नाम भानुगढ़ पड़ा। इस पर्वत का दूसरा नाम ब्रह्मगिरी पर्वत भी है। उनके इस गांव के निवास होने के कारण इस गांव का नाम बरसाना पड़ा। दोस्तों, बरसाना यह नाम अपने आप में अद्भुत है, जहां श्री राधा रानी जी की कृपा हमेशा बरसती है। यहाँ जो भी आता है श्री कृष्ण और राधा रानी की भक्ति के रस में डूब जाता है, अपनी खाली झोली को राधा रानी की भक्ति से भर लेता है। कहते हैं कि यूं तो बरसाना जब भी मौका मिले जरूर आना चाहिए, चाहे वो बरसों बाद ही क्यों ना मिले। यहाँ आकर आपको अत्यंत आनंद और आपका मन शांत भी होगा। दोस्तों, यहाँ पर बरसाने की होली अत्यधिक प्रसिद्ध है। इसके अलावा लठमार होली भी यहाँ प्रसिद्ध है, लड्डू होली भी यहाँ पर काफ़ी प्रसिद्ध है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में बरसाना स्थित है, जो कि दिल्ली से करीबन 124 किलोमीटर दूर पड़ता है। अगर आप By Air आना चाहते हैं तो यहाँ पर आगरा एयरपोर्ट है, वहाँ से 102 किलोमीटर दूर है बरसाना। इसके अलावा आप दिल्ली एयरपोर्ट पर भी उतर सकते हैं और वहाँ से बस या टैक्सी से बरसाना पहुँच सकते हैं। रेल से अगर आप आना चाहते हैं तो Mathura रेलवे स्टेशन यहाँ पर मौजूद है। बाय रोड यहाँ पे डायरेक्ट रोड बनी हुई है दिल्ली टू आगरा वाली, जिसके जरिए आप बरसाना पहुँच सकते हैं। दोस्तों, अभी के लिए इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप जरूर इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करें। साथ ही इस वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलिएगा। नमस्कार।